हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं छोले को हमने 8 सीटी लगा कि अच्छे से ओबाल लिया है यह देखिए अच्छे से एकदम हूच जा रहा है आप इसमें देख सकते हैं यह देखिए औरेडी खुधी हुटा हुआ है यह देखिए चटके हुए है इतने अच्छे से हम को छोले को अच्छे से वॉयल कर लेना उसके बाद हम बनाएंगे इसका तड़का के लिए तो सबसे पहले हमने देखिए अच्छे से घिस लिया है आप मिक्सी में पीस से भी सकते हैं और यह लस्टन है इसको भी हमने कद्दू कर से ही और यह हमने लिए तेज पत्ता और यह कर दो हमें कालिवर्च और लॉंग को बाहर निकाल दें ते घिलाया है वार जागा अज़ा है अब पत्ता और पत्तर पूल अब दाल देंगे इसमें कि गैस को हमें तेज कर लिया है अब हम लिलस्टन डाल देंगे इसमें करता है कि प्याज को कर देंगे चेंज हो रहा है अब दुने इसमें थोड़ा सा डाला है अद्रक गैस कर दिये बंद और जो काली मिर्च और लॉंग उनको मच्छे से पीच लेता है यह है लॉंग काली मिर्च और अद्रक पिसावा इसको भी अद्रक चोड़ देता है अब दाले पे तुमाटर की पीवरी अब हमने लिया यह पानी कटोरी में अब हम इसमें ना लेंगे दनिया पाड़ा अब वान एंड हाफ स्पूम् और यह लिए आप लोग जितना मिर्च खाते हैं वैसे भी डालिए और यह है खल्दी जो है कम लेते हैं थोड़ा सो यह है पींग उसमें हम यह लेते हैं छोले मसाले वन इस्पून हमें लिया है छोले मसाला इसको अच्छे से मिला लेते हैं इसके बाद हम यह डालेंगे मसाला अब हम जो है पहले से नमक डाल दिया था अब हम जो है मसाले को देखते हुए नमक डालेंगे अब हम जो है पढ़ाई के मसाले को लेकर और इस कुकर में डाल देंगे और कुकर में एक सीटी लगा देंगे नमक जो है तो हम देखिए मसाले को पलग लिया है और हम इसमें एक सीटी लगा देंगे कि अब हम पर मिली नमक जो है थोड़ा सा और अलक डाल देते है इसमें विज़ नमक मздरूँ सब्सक्राइब हम जोगँ मुझे इसमें थोड़ा सा टेस्ट पानी पड़ जाता है इसमें पानी देख सकते हैं जितना पानी इस पुकर में था वही लिया इसमें एक सीटी लगा देते हैं अगर आपके छोले थोड़े से कम दले हों तो आप दो सीटी लगा सकते हैं तो फ्रेंड्स फुकर में सीटी आने का वेट करते हैं तो सब्ची बनके रेडी हो गई है हमारे छोले की थैंक यू फॉर वाचिंग फ्रेंड्स बाइ बाइ चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए मेरा ओके बाइ फ्रेंड्स